हेलो फ्रेंज, वेलकम तो एट्वेंटीफोर नॉलेजे ओफिशल यूटूब चैनल, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो की फैंज से स्टार्ट हो गया है पांच अक्टूबर दो हजार चौबिस से इसका ओनलाइन फॉर्म आप कैसे अपलाए कर सकते हैं इसके स्टेप बाइस्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में तो यहाँ पर फैंज से देखिए इस वेकेंसी से रेलेटेड जानकारी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉबरासा.com पर देखने को मिल जाएगी वहाँ पर जाकर आप इसकी डेटेल्स को चेक आउट कर सकते हैं पोस्त के लिए नॉटिफिकेशन आपका जारी किया गया है और इसमें अप्लाइ करने से पहले एक बार इसकी LBT कंडिशन को चेक जरूर कर ले अब यहाँ पर देखिए फैंसे जो ONGC पोस्तल है इस पर फैंसे आविदन करने से पहले आपके पास active mail ID और active mobile number होना चाहिए qualification में ITE, diploma, degree, 10th या 12th जो भी आपने pass out किया हुआ है वो आपके पास होना चाहिए community certificate है तो वो आपके पास होना चाहिए pen card है तो pen card, अधार card है तो अधार card यह आपके पास होना जरूरी है इसमें friends से register करने के लिए आपके पास देखिए दो तरह से आप form को apply कर सकते हैं पहला है apprenticeship India.gov.in की website से और दूसरा है friends आपका NTS portal के माध्यम से कौन-कौन से portal है तो friends यह है आपका apprenticeship portal और यह है friends आपका यहाँ पर NTS portal इन दोनों ही portal से आप apply कर सकते हैं या तो आप इस portal से apply करेंगे या आप इस portal से apply करेंगे दोनों ही portal पर apply करने का जो process है वो मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ कैसे आपको आविदन यहाँ पर करना है इसके लिए friends आपको देखिए यहाँ पर करना क्या है आप जो है registration करेंगे इसका देखिए registration करने का जो process है वो मैंने आपको पहले ही provide किया हुआ है आईटाई apprenticeship registration आप कैसे कर सकते हैं process आपकी यहाँ पर सेम रहेगी कोई भी fees यहाँ पर आपकी नहीं लगती आपका 100% profile आप complete कर लेंगे जब अपना profile आप यहाँ से complete कर लेंगे इसके बाद friends आप इस portal से जो की login या register का option है जैसे friends जो candidate का option है इसमें आप login कर सकते है as a candidate आपकी mail id और scripture code को डाल कर आप submit यहाँ से कर देंगे register करने के लिए register as a candidate आप करेंगे IT student है तो IT student select करेंगे IT का रूल नंबर देंगे और find details आप यहाँ से कर लेंगे अगर आप माल लिए IT student नहीं है तो mobile नंबर और mail id के साथ आप यहाँ से register कर सकते हैं registration करने का जो full process है वो मैंने friends आपको इस video में provide किया हुआ है आप इस video को check कर सकते हैं और उसके बाद अपने registration को complete आप कर सकते हैं जो registration complete हो जाएगा उसके बाद आप login कर सकते हैं as a candidate और उसके बाद friends आप इसमें apply कर पाएंगे तो यहाँ पर friends से login करने के बाद आपको देखे apprenticeship opportunity वाला option मिलता है जहाँ पर आप step 9 appointment search कर सकते हैं जो की oil and natural gas corporation है और इस पर search करने के बाद जैसे आप माले जीए जो भी आप option को select करते हैं उसमें आपको friends opportunities में option मिल जाएगा और इसमें आपको यहाँ पर देखे details मिल जाएगी और उसके बाद आपको यहाँ पर apply का option मिल जाएगा आप यहाँ से apply कर देंगे आप friends से इधान रखेगा apply करने से पहले आप friends से केवल एक ही यहाँ पर trade के लिए apply कर सकते हैं या तो आप इस portal से apply करें या friends आप इस portal से apply करें आप multiple form यहाँ पर apply नहीं कर सकते हैं simple step है पर जो main यहाँ पर process है वो है आपकी profile को complete करने का इसके लिए मैं आपको बता दिया है आप jobrasa.com पर जाएगे आपको वीडियो मिल जाएगा या 824 knowledge पर भी आप सर्च कर सकते हैं पूरा process मैं आपको यहाँ बताया हुआ है इस वीडियो में अपने वीडियो को पर जो भी जानकारी आपको मैंने provide की हुई है वो आप चेक करके यहाँ से इस process को complete कर लें और उसके बार आप उसमें apply कर पाएंगे अब बात करते हैं second process की जो की friends NTS की है इसमें आपको कैसे करना है तो friends से यहाँ पर देखिए इसका भी वीडियो मैंने पहले provide किया हुआ है वही वीडियो में friends से यहाँ पर आप चलाओंगा तो आप उस process को complete करने के बाद ही आप इसमें आविदन करेंगे तो आगे जो वीडियो में आपको जानकारी मिलेगी वो friends old video के according है तो आप उस वीडियो को ध्यान से पूरा देख ले और उसके बाद अपने registration को complete कर ले अपलाई करने से पहले जैसा मैंने कहा notification को read out करना जरूरी है तो आप notification को जरूर पढ़ सकते हैं आपके वल एक ही trade के लिए एक ही work center या location के लिए apply कर सकते हैं वर्क center, trade और number of seats आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है तो आप इन में से जो भी post के लिए apply करना चाहते हैं आप apply कर सकते हैं और यहाँ पर फेंसे जो qualification है वो भी आपको यहाँ पर पढ़ ले रहा है कि किस qualification के अंतकत आप आविदन कर रहे हैं तो इसके लिए आपको scroll करते हुए नीचे आना होगा इसी notification में आपको फेंसे दिखी qualification भी दी गई है 10th, 12th, ITI है, diploma है, degree है, BBA, graduate degree है, तीन साल का diploma है आपको इसी भी condition में इसमें जो है apply कर सकते हैं बस यहाँ पर 1-19 तक के लिए registration जो करना है पोस्ट कोट के लिए वो apprenticeship इंडिया पर करना है और पोस्ट कोट 20-40 जो serial number दिया गया है उसमें NATS पर करना है apprenticeship इंडिया का मैंने process बता दिया है कि आप friends सबसे पहले यहाँ पर jobrasta.com पर जाकर वीडियो चेक करेंगे इसके बार यहाँ से search करके अपने friends से यहाँ पर apply वाले option पर click करके apply कर लेंगे अब हम बात करेंगे NATS portal की यहाँ पर देखे है आपको student का option मिलता है आप student पर click करेंगे अगर आप पहले से register हैं तो student login पर जा सकते हैं और यहाँ से आप login कर सकते हैं अगर आप friends पहली बार registration कर रहे हैं तो उस condition में आपको यहाँ पर student register पर click करना होगा इसके बार कुछ basic options हैं जैसे अधार card, आपकी mail ID, mobile number, photograph, अधार, seeded या friends mapped bank account, qualifying degree और bank password या bank account के statement आपके पास तयार होना चाहिए तो आपसे फूचता है कि आपके पास यह data है, एंडोल करने के लिए वो है या नहीं है, आप yes पर click करेंगे आपकी mail ID आपको यहाँ पर enter करनी है, आपका mobile number आपको यहाँ पर enter करना है और उसके बाद send OTP पर आपको click करना होगा इसके बाद friends आपके देखिए जो mail ID है, उस पर friends एक OTP आती है और साथ में friends आपके mobile पर भी OTP आती है, वो OTP आपको डालनी है और उसके बाद friends यहाँ पर verification या verify OTP का option है, यहाँ से आपको OTP को verify कर देना है OTP verify करने के बाद friends यहाँ पर देखिए, आपको friends जो आपका form है वो start हो जाएगा और यहाँ पर friends आपको guideline दी गई है कि जो enrollment module है आपके student facilities के लिए यह friends आपके pass out in graduate in engineering या technology, graduate in general stream, graduate in vocational, diplomat in engineering या technology, diplomat in general stream या vocational और friends से यहाँ पर जो student pursuing करने हैं sandwich course वो भी friends से यहाँ पर enrollment कर सकते हैं अगर आपने कोई भी apprenticeship program में यहाँ पर पहले से कोई training ली हुई है तो आप यहाँ पर yes कर सकते हैं अब देखे yes करने पर आप यहाँ पर eligible नहीं होंगे तो आपको यहाँ पर वापस से send कर दिया जाएगा तो उस condition में friends से आपको यहाँ पर no ही करना होगा और साथ में friends से आपको देखे जो experience section है इसमें एक साल से ज़्यादा का experience भी आपके पास नहीं होना चाहिए इसके बाद pass out कैसे है वो आपको जनकारी provide करनी है आपके अधार कार्ड के according आपको यहाँ पर आपका नाम देना है आपको friends आपकी जो DOB है में इसे date of birth है तो आपको यहाँ पर calendar आपके सामने open हो जाता है आपका जो भी date of birth है date month and year यह friends आपको यहाँ पर enter करना होगा तो date birth आपकी यहाँ पर enter करने के बाद आपको यहाँ पर gender select करना है आपकी community कौन सी है general OBC, SC, ST वो आप select कर सकते हैं आपका अधार कार नंबर क्या है वो आपको देना है अधार कार आपको यहाँ पर upload करना होगा इसके बाद friends आपको यहाँ पर next option है आपके friends से state जहाँ से आपका institute बिलोंग करता है मतलब जो आपका institute है जहाँ से आपने qualification पास की है वो आपको select करना है और जहाँ से आपका institute बिलोंग करता है वो district आपको select करना होगा इसके बाद friends आपको यहाँ पर नीचे आते हैं और नीचे आने पर friends आपको यहाँ बताया गया है देखिए आपको select क्या करना है तो अगर आपको यहाँ पर graduate in engineering गर टेखनोजी है तो आपको देखिए इन course में से आपको यहाँ पर select करना होगा graduate है आपका general stream में तो आपको friends आपको यहाँ पर दिया गया है BCA, BFA, BBA, BBS, BD, BPA, BSW यहाँ आप select कर सकते हैं डिप्लोमाइन टेखनिकल जो आपकी यहाँ पर है उसमें आप इस option को select कर सकते हैं तो education type आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है आपके according जो भी education type आपका है वो आप यहाँ पर select करेंगे इसके बाद course का नाम है, course का नाम आपका इन में से कौन सा है वो आपको यहाँ पर select कर लेना है specialization क्या है तो आपको specialization के लिए यहाँ पर एके list मिल जाती है आपके according जो भी आपका specialization है वो आप यहाँ से search कर सकते हैं search करने के बार आपका फ्रेंच से unique registration गया जो role number होता है वो आपको फ्रेंच से यहाँ पर enter करना होगा यह फ्रेंच से enter करने के बार आपको यहाँ पर देना है आपका year of passing आपने इसको कब pass किया है आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे month of passing क्या है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है इसके बार फ्रेंच से next option percentage का है तो आपको फ्रेंच से यहाँ पर जो आपकी को यहाँ पर confirm करना होगा अब देखे फ्रेंट से यहाँ पर आपको बताया गया है पासवर्ड में देखी आठ करेक्टर कम से कम होने चाहिए इसमें capital letters, number और special character आपके उस password में होना जरूरी है तो यह guideline आपको यहाँ पर दी गई है तो इस guideline को आपको follow करना है तो फ्रेंट से मैं यहाँ पर देखिए आपको sample के तौर पर जो password है वो आपको यहाँ पर लिखकर शो करता हूँ जैसे आप यहाँ पर uppercase यूज कर सकते हैं आप यहाँ पर numbers यूज कर सकते हैं और यहाँ पर special character यूज कर सकते हैं इसके बाद पासवर्ड को यहाँ पर create करेंगे और उसके करने के बाद आप अपनी mail ID और पासवर्ड आपने create किया होगा वो डालकर आप login कर सकते हैं इसके बाद अपने portal पर login हो जाएंगे और सबसे पहले आपको यहाँ पर photograph अप्लोड करना है JPG या PNG format में तो browse पर click किजिए file को select करके यहाँ पर upload किजिए आपका mother name क्या है आपक सिम्पली यहाँ पर NO कर देंगे इसके बाद तो आप यहाँ पर PhD Candidate है तो आप यहाँ पर Yes कर सकते हैं अगर प्यच कर करेंगे और भी आप यहाँ से डाटा को Save & Continue कर देंगे इसके बाद फिप्र नेस्ट आप्शन आपके यहाँ पर है आपके इंस्टूट के नेम का आप इसे आपको option मिलता है graduate in engineering technology आपने join की है किसके बाद डिपलोमा के बाद तो आप डिपलोमा की जानकरी यहाँ फिल करेंगे अगर आप 10 प्रस 2 के बाद यहाँ पर डिगरी करी है तो 10 प्रस 2 सेलेट कीजिए आईटे के बाद की है तो आप अपने according option को select कर सकते हैं इसमें friends आपको देख है स्कूल या इन्सीट्ट का स्टेट आपको देना होगा किस स्टेट से आपने qualification की है अपने नाम इसे दिघ्स्टिक पर देना होगा तो मैं स्थ सेंपल के तो पर दे रहा हूँ कोई भी general skill है आपको कोई भी knowledge है कोई भी आप extra कोई skill जानते है वो जानकारी आप यहाँ पर दे सकते हैं अब यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया है add, separate values example skill 1, skill 2 and space is not allowed तो friends आपको यहाँ पर जो भी आपकी general skill है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं इसके बाद कौन-कौन सी language आप जानते हैं तो आपको देखिए यहाँ पर example दिये गए है तो आपको यहाँ पर जो example दिये गए है इस तरह से ही आपको यहाँ पर entry करनी है space आपको यहाँ पर नहीं देना और आपके अपने बारे में कोई भी आप यहाँ पर जानकारी जो है वो provide कर सकते हैं और उसके बाद ही आप save and continue करेंगे इसके बाद friends next option आपके address का है तो यहाँ पर देखिए आपको आपका permanent address का जो pin code है वो आपको देना है इसके बाद आपका जो यह post office है वो option आपका open होगा post office select कर लीजिए district, state आपका automatic आजाएगा इसके बाद friends आपको यहाँ पर जो भी आपका पूरा address है वो आप यहाँ पर देंगे अगर यह same है present से तो आप same page पर click कर सकते हैं इसके बाद आप यहाँ से भी save and continue कर देंगे इसके बाद training preference आपको कौन सी चाहिए तो आपको यहाँ पर state select करना होगा तो state की आपको यहाँ पर list दीखने को मिल जाएगी इसके बाद डिस्टिक्स select कर सकते हैं ऐसे ही friends को कोई second अगर माल लीजे आप कोई और state में अगर आप location preference देना चाहें तो आप दे सकते हैं बाकी friends यहाँ पर आप अपने state में अपने local areas में preference देना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर दे सकते हैं तो यह friends आपके उपर depend करता है आप जो आपका यहाँ पर जो training preference है आप यहाँ पर देना चाहते हैं इसके बाद फिल्ड preference का option है तो आप इनसे कौन सी फिल्ड में यहाँ पर फिल्ड में यहाँ पर जो preference है वो देना चाहते है तो क्योंकि यह apprenticeship training के लिए है तो आपके according जो भी preference है आप यहाँ पर दे सकते हैं अगर इसमें कोई preference नहीं है तब other भी select कर सकते हैं तो यह आपके उपर depend करता है fully तरह से कि आप कैसे यहाँ पर जो भी आपका preference preference है वो आप यहाँ पर देना चाहेंगे इसके बाद friends next option bank details का है तो आपको यहाँ पर IFC code देना है IFC code देने के बाद automatic आपके branch का नाम यहाँ पर आ जाएगा bank का नाम आ जाएगा account holder name आपको देना है bank account number देना है और passbook जो bank का front page है उसको friends आपको pd format में यहाँ पर upload करना है और उसके बाद save and preview कर देना है इसके बाद friends आपका आएगा आपके सामने preview option, preview section को ध्यान से check करने अगर आपको लगता है कोई गलती हो गई है तो आप इसे edit कर सकते हैं नहीं तो आप इसे यहाँ पर click करेंगे और उसके बाद final submit कर देंगे इसके बाद friends अब आपको यहाँ पर देखिए आविदन करना है तो आविदन करने के लिए आपको देखिए apply against advertisement vacancies का option मिलता है या तो आप यहाँ पर एक तरह से देख सकते हैं आपको देखिए oil and natural gas corporation का option मिल जाएगा या सर्च वाले option पर जाकर आप oil and natural gas corporation लिख देंगे तो आपको यहाँ पर देखिए vacancies मिल जाएगी अब यहाँ पर friends आप इनकी जो भी criteria है वो आप यहाँ पर check कर सकते हैं आप माली जी किसी भी option पर click कीजिए उसके बाद friends से आपको वहाँ की जानकारी मिल जाएगी number of apprenticeship कितना है course type क्या है आपकी friends से यहाँ पर minimum percentage कितनी required है वो सारी आपको जानकारी यहाँ पर देखने को मिल जाती है तो आप यहाँ से जानकारी को check कर सकते हैं और इसके बाद friends से यहाँ पर देखिए यहाँ आपको option मिलता है apply का तो आप दिएगे apply वाले section पर click करके यहाँ से जो अपना apply process से वो आप complete कर सकते हैं simple step है आपको यहाँ पर कुछ भी जानकारी और ऐस्टा फिल करने की जोरत नहीं है तो यहाँ पर देखिए दो तरीकेते form को apply करने के दोनों ही तरीके मैंने आपको बता दिये हैं अगर आप IT apprenticeship करना चाहते हैं तो IT apprenticeship करने के लिए आपको जो वीडियो मैंने provide किया हुआ है आप इस वीडियो को चेक कर सकते हैं और अगर आप NETS portal से अगर आप आविदन करने हैं NETS का process का मैंने वीडियो इसी वीडियो में आपको बता दिया है कैसे आपको registration या form को apply करना है कोई भी application fees नहीं है और इसके अलावा फैंसे यहाँ पर कोई भी exam आपका नहीं है तो ये friendship vacancy apprenticeship के लिए है अगर आप आविदन करना चाहते हैं तो आप आविदन कर सकते हैं अगर आपको हमारा ये वीडियो या अपडेट पसंद आया है तो like, subscribe and share जरू कीजिए बागी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहे हमारे साथ देखते रहे हमारा ये वीडियो टेया अला सेंक्स पूर वाचिंग